तीसरा अध्याए या मारना वे चुप रहे और उसने उनके मन की कठोरता से उदास होकर क्रोध से चारों ओर देखा और उस मनुष्य से कहा अपना हाथ बढ़ा उसने बढ़ाया और उसका हाथ अच्छा हो गया तब फरीसी बाहर जाकर तुरंक हेरोधियों के साथ उसके विरोध में सम्मती करने लगे कि उसे किस प्रकार नाश करें और यीशु अपने चेलों के साथ जील की ओर चला गया और गलील से एक बड़ी भीर उसके पीछे हो ली और यहूदिया और यरुशलेम और इदूमिया से यर्दन के पार और सूर और सैदा के आसपास से एक बड़ी भीर ये सुनकर के वो कैसे आश्चर्य के काम करता है उसके पास आई और उसने अपने चेलों से कहा भीर के कारण एक छोटी नाव मेरे लिए तयार रहे कि वे मुझे दबा न सके उसने बोहतों को चंगा किया था और जितने लोग रोग से क्रसित थे उसे चूने के लिए उस पर गिर पढ़ते थे अशुद्ध आत्माएं भी जब उसे देखती थी तो उसके आगे गिर पढ़ती थी और चिला कर कहती थी और उसने उन्हें बहुत चिताया कि वे उसे प्रगट ना करें फिर वो पहाड पर चढ़ गया और जिन्हें वो चाहता था उन्हें अपने पास बुलाया और वे उसके पास चले आए तब उसने बारह पुरुषों को नियुक्त किया कि वे उसके साथ साथ रहें और वो उन्हें भेजे कि प्रचार करें और दुष्टात्माओं के निकालने का अधिकार रखें और वे ये हैं शमौन जिसका नाम उसने पत्रस रखा और जबदी का पुत्र याकूब और याकूब का भाई युहन्ना जिनका नाम उसने बू अनर्गिस अर्थात गरजन के पुत्र रखा और अंद्रियास, फिलिपुस, बर्तुलमई, मत्ती, थोमा और हलफई का पुत्र याकूब और तद्दी और शमौन का नानी और यहूदा, सकरियोती जिसने उसे पकड़वा भी दिया और वो घर में आया और ऐसी भीड इकठी हो गई कि वे रोटी भी न खा सके जब उसके कुटुमबियों ने ये सुना तो उसे पकड़ने के लिए निकले क्योंकि कहते थे कि उसका चित ठिकाने नहीं है और शास्त्री जो यरुशलेम से आये थे ये कहते थे उसमें शैतान है और ये भी कि वो दुश्टात्माओं के सरदार की सहायता से दुश्टात्माओं को निकलता है और वो उन्हें पास बुलाकर उनसे दृश्टानतों में कहने लगा शैतान क्यों कर शैतान को निकाल सकता है यदि किसी राज्य में फूट पड़े तो वो राज्य कैसे स्थिर रह सकता है यदि किसी घर में फूट पड़े तो वो घर क्यों कर स्थिर रह सकेगा और यदि शैतान अपना ही विरोधी होकर अपने में फूट डाले तो वो कैसे बना रह सकता है उसका तो अंत ही हो जाता है कोई मनुष्य किसी बलवन्त के घर में घुसकर उसका माल लूट नहीं सकता जब तक की वो पहले उस बलवन्त को न बांध ले और तब उसके घर को लूट लेगा मैं तुमसे सच कहता हूँ मनुष्यों की संतान के सब पाप निंदा जो वे करते हैं क्षमा की जाएगी परन्तु जो कोई पवित्र आत्मा के विरुद निंदा करे वो कभी भी क्षमा न किया जाएगा वरन वो अनन्त पाप का अपराधी ठहरता है क्योंकि वे ये कहते थे कि उसमें अशुध आत्मा है और उसकी माता और उसके भाई आए और बाहर खड़े होकर उसे बुलवा भेजा भीड उसके आस पास बैठी थी और उन्होंने उससे कहा देख तेरी माता और तेरे भाई बाहर तुझे ढूंडते हैं उसने उन्हें उत्तर दिया मेरी माता और मेरे भाई कौन है और उन्पर जो उसके आस पास बैठे थे द्रिश्ट करके कहा देखो मेरी माता और मेरे भाई ये हैं क्योंकि जो कोई परमेश्वर की इच्छा पर चले वही मेरा भाई और बहिन और माता है झाल झाल